नमस्कार फ्रेंड्स आप सबका स्वागत है आपी के अपने चैनल चित्वन लाइव लेर्निंग पर मैं आज आपको टाइपस ओफ नाउन पढ़ाने जा रही हूँ कि नाउन के कितने प्रकार होते हैं जो इंपोर्टेंट पॉइंट इससे बनेंगे जो इंपोर्टेंट कोशन्स यहां से बनेंगे वो सारे चीजे मैं इस वीडियो के अंतरिगत आपको बताऊंगी तो चलिए ज़्यादा समने लेते हुए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो टाइपस ओफ नाउन स्टार्ट करने से पहले स्टूरेंट्स आप सबसे कहूंगी कि जो भी चैनल पर नया है वो इस चैनल को तुरंट सबस्क्राइब कर ले और उसके साथ साथ जो घंटे का बेल आइकन बना हाता है उसको भी क्लिक कर दें ताकि आने वाली वीडियो के अपडेट्स आपको समय से होती रहे इस्टूरेंट्स वीडियो को लाइक करके जरूर जाएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं टाइपस ओफ नाउन नाउन देखें नाउन जितने भी मेरे पार्ट्स ओफ स्पीच हैं अगर आप लोगों ने मेरी पहली वीडियो नहीं देखी है पार्ट्स ओफ स्पीच की तो आप डिस्ट्रेपशन में जाकर वो वीडियो देख सकते हैं क्योंकि उस वीडियो के अंतरगत मैंने जितने भी parts of speech होते हैं, उन सारे parts of speech के बारे में बताया है, तो चलिए, start करते हैं, noun, देखे, noun क्या होता है, एक simple में मैं बता देती हूँ आपको, कि जितने भी naming word होते हैं, जितने भी नाम होते हैं, वो सारे हमारे noun कहे जाते हैं, जै name of a person, a thing, an animal, a place, or an, an idea, are called noun, यानि कि कि किसी भी व्यक्ति का नाम, किसी भी चीज का नाम, किसी भी जगे का नाम, किसी भी स्थान का नाम, या किसी भी विचार का नाम, हमारा noun कहा जाता है, examples ले लेते हैं इसके, सबसे पहले है, person, person जैसे राहुल हो गया, सीमा, पूजार, परी, ये सारे person के नाम है, तो ये सब क्या है, हमारे noun है, दूसरा है thing, यानि टेबल, चेयर, पैन, कोपी, एक्सेक्टरा, तो यानि कि ये सारी चीजे, ये जो चीजों के नाम है, elephant में, dog, cat, elephant, animal के अंदर, dog, cat, elephant, horse, एक्सेक्टरा, place के अंदर, park हो गया, temple हो गया, house हो गया मेरट हो गया, ये सारे किसी जगे के नाम है, उसके लावा condition, condition जैसे illness होगी, powerful हो गया, तो ये एक चीज, एक तरह की एक चीज की condition होगी, उसके बाद है action, action में आपका आजाता है, जैसे run है, cat, run है, eat है, walk है, listen है, ये सारे हमारे action में आ जाते हैं, देखे, types of noun, यानि कि noun के कितने प्रकार होते हैं, देखे, noun, जो है, मुखेते दो प्रकार का होता है, पहला होता है, countable noun, और दूसरा होता है, uncountable noun, countable noun, उन noun को का जाता है, जिन्हें गणनिया संगया, देखे, जिन्हें गणनिया संगया, यानि कि जिसकी गणना की जा सकती है, जिसे हम count कर सकते हैं और uncountable noun जिसकी गणना नहीं की जा सकती यानि कि जिसे हम count नहीं कर सकते अब जान लेते हैं कि कौन-कौन से वो noun है जिने हम count कर सकते हैं और कौन-कौन से वो है जिने हम count नहीं कर सकते देखिए यह है हमारा countable noun countable noun आप देखी रहे होंगे screen पर कि countable noun हमारे तीन countable noun होते हैं पहला है हमारा proper noun, दूसरा है हमारा common noun और तीसरा है हमारा collective noun ठीक है, ये तीन हमारे countable noun होते हैं और uncountable noun हमारे कुन से होते हैं? देखे, ये दो हमारे uncountable noun होते हैं material noun और abstract noun यानि कि total जो noun के types होते हैं वो पास तरह के noun होते हैं जैसे अभी मैंने बताया तीन आपके countable noun होते हैं और दू आपके uncountable noun होते हैं countable कौन से होगे proper, common, collective यह countable हो जाते हैं और जो uncountable है वो material और abstract noun जो है वो हमारे uncountable noun होते हैं ठीक है proper noun को हिंदी में क्या कहते हैं अगर आप हिंदी पढ़ते हैं तो इससे भी आप समझ सकते हैं easily connect करते हैं पढ़ेंगे तो दोनों subject के तैयारी एक साथ हो जाती है जैसे proper को व्यक्ति वाचक संग्या common को जाती, collective को समू material को द्रव्य निके पदार्थ वाचक abstract को भाव वाचक संग्या हम कहते हैं चलिए next page पर चलते हैं अब जान लेते हैं कि हमारा countable noun क्या होता है ठीक है countable noun क्या होता है जैसे कि अभी मैंने उपर बता दिया आपको कि जिन जिन चीजों को हम count कर सकते हैं जो भी count की जा सकते हैं किसी भी लड़क कोई लड़किया लड़की का नाम है गल्स है क्लास है इन सब को हम count कर सकते हैं ठीक है तो countable noun के अंदर आजाता है हमारा proper noun proper noun क्या होता है कि the noun the noun which denotes a person which denotes a proper person place or thing ठीक है यानि कि वो noun जो किसी particular person place या think को denote करता है उसी proper noun कहते हैं या फिर नीलू है कोई भी नाम हो सकता है प्रोपर प्लेस में किसी particular place का नाम होगा मुंबई हो कोलकाता हो दिली हो बरेली हो कोई भी नाम हो सकता है प्रोपर ठीक के अंतर कोई भी चीज हो सकती है जैसे रामायन हो गया गीता हो गई बाबल हो गया या फिर कोई भी प्रोपर चीज जैसे किसी की फैन का नाम अगर आ गया, उशा का फैन हो गया, ठीक है न, जैसे हीरो हंडा बाइक हो गई, कोई भी ऐसा नाम जो किसी चीज को उसके नाम के साथ दिनोड करता है, वो प्रोपर नाउन के अंतरिकत आता है, आ जाता है, नेक्स् जैसे कोमन परसन प्लेस और तिंक्या हो सकते है, कोमन परसन हो सकता है, कोई भी व्यक्ति, या फिर मैन या वुमेन, मैन या वुमेन दो, जैसे मेल या फीमेल होता है, अगर हम किसी भी व्यक्ति को, अगर हम किसी भी लड़की को, जैसे इस तरह से बोलते हैं, कि इस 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 गर्ल जो गर्ल है वो इसके अंदर अपनी जाती को डिनोट कर रही है लेकिन हमने बोला रूपा इस आ ब्यूटिफुल गर्ल ठीक है यदि हमने बोला रूपा इस आ ब्यूटिफुल गर्ल तो रूपा जो है इस सेंटेंस के अंदर क्या है प्रोपर नाउन है और जो girl है वो इसी sentence के अंदर आपका common noun है यानि कि जो girl है वो किसी जाती को denote करता है और जो नाम है किसी भी particular person को denote करता है ठीक है तो इस तरह से common पर place हो गया जैसे किसी भी town को अगर town का नाम आजाता है तो वो proper हो जाता है लेकिन यहाँ पर town है, town कोई सा भी हो सकता है, वो merit के अंदर भी हो सकता है मुझे फरनगर के अंदर भी हो जाकता है यानि कि यहाँ पर confirm नहीं है कि कौन सा town है, town हो गया, school हो गया city हो ठीक है जब in school या city या town का कोई नाम हो जाए तो वो प्रोपर हो जाएगा और अगर नाम नहीं है तो वो common रहेगा जैसे common thing हो गया common thing में कोई book हो गई table हो गई pen हो गया fan हो गया यदि book का नाम हो गया कि ये science की book है या फिर ये किसी भी एक particular company की table है या किसी particular company का ये fan है तो ये यही जो word है ये आपके proper में चले जाते हैं इसके अलावा proper noun के अंदर common noun के अंदर students सारे profession आ जाते हैं जिसमें जैसे teacher है ठीक है teacher boy भी हो सकता है girl भी हो सकती है तो इसमें पता नहीं चल रहा है कि teacher कोन है अगर हम teacher को बताएंगे कि yes this is a रूपा मैम या कोई भी मैम तो वहां पर वो क्या हो जाएगा कि एक proper noun बन जाएगा लेकिन जितने profession है चाहिए teacher हो doctor हो engineer हो carpenter हो जितने profession होते हैं वो सारे हमारे proper noun के अंदर आते हैं और जितने next piece पर आ जाता है हमारा collective noun क्या होता है the noun which denotes a group of person or other creature and collection of thing ठीक है यानि कि collection of thing यानि कि यहाँ पर group में चीज़े हम देखेंगे जैसे group of person group of person में देखिए a team of players ठीक है इस तरह के word जो एक group में होते हैं लेकिन एक particular रूप में बोले जाते हैं जैसे team of football ये जो team word है this is a group word और जो players होते हैं ये player के लिए जो एक particular जब player समों में होते हैं तो उन्हें हम team बोलते हैं उसी तरह से a class of student जब students जो हैं वो class में होते हैं तो उनको एक साथ जब हम बोलते हैं तो बो class बोली जाती है soldiers जब एक साथ में ग्रूप में होते हैं तो उसे army बोलते हैं crowd of people जब लोग का जुन्ड जो है बहुत बड़ी भीड होती है तो जब वो साथ में होते हैं तो उनको क्या बोलते हैं crowd बोलते हैं तो यानि के team of players class of students an army of soldiers crowd of people ये सारे क्या हो गए ये सारे collective noun हो गए जो किसके अंतरगत आते हैं group of person के अंतरगत आते हैं ठीक है next है जैसे आपका collection of thing collection of thing के अंतरगत a fleet of ship यानि के जहाजो का बेड़ा a bunch of flowers flowers का गुच्छा a library of books books के library के अंदर books को समूँ a course of study a heap of dust ये सारे जितने भी हैं ये सब हमारे क्या हैं collection of thing है इसके अलावा और भी बहुत सारे जो हैं हमारे collective noun से regarding बहुत सारे points बहुत सारे words बन जाते हैं इसकी जो वीडियो है वो मैं इससे अगले वाले topic के अंतरगत आपका एक particular वीडियो बना दूंगी क्योंकि इसमें इतने सारे हैं कि वो सारे एक topic में एक वीडियो के अंदर मैं cover नहीं कर सकती तो collective noun और abstract noun के उपर आपकी अगली वीडियो आपको एक या दो दिन में मिल जाएगी तो इस channel को subscribe कर लें ताकि उस वीडियो की update भी आपको मिल जाए अगला है आपका countable noun countable noun क्या है कि वो noun जिसे हम count नहीं कर सकते ठीक है न the noun which cannot be counted जैसे gold है, water है, oil है, coffee है, honesty है, etc तो इन सारी चीजों को हम count नहीं कर सकते ठीक है उसके बाद countable noun के अंदर दो noun आजाते हैं पहला आपका जैसे भी पता है material और दूसरा abstract noun material कौन सा होता है the noun, material से पता चल रहा है यानि ते द्रव्या ये कि पदार्थ जिसके अंदर कोई पदार्थ होगा वो हमारा material noun हो जाता है जैसे the noun which denotes material example है copper है, silver है, tea है, coffee है, घी है, etc ये सारे हमारे material noun के अंतरगत आते हैं इसके अलावा student, जितनी भी हमारी air होती है जितनी भी हमारी gases होती है जो भी liquid form में या hard form में जो भी चीज़े हो जाती है stone something जो भी कुछ है वो सारा हमारा material noun के अंतरगत आता है इसके next आ जाता है हमारा abstract noun abstract noun क्या होता है the noun which denotes quality, condition, or action यानि के abstract noun के अंतर हमें अंतरगत हमें किसी भी व्यक्ति की quality या किसी भी चीज़ की condition या कोई क्रिया वो सारी हमारी abstract noun के अंतरगत आती है चलिए check कर लेते हैं कौन-कौन सी क्रिया देखिए an abstract noun we can't abstract noun में क्या होता है an abstract noun we can't see, touch, hear, smell, or taste these नाउन यानि के वो नाउन abstract noun वो नाउन होते हैं जिसको हम ना तो छू सकते हैं ना hear कर सकते हैं ना smell कर सकते हैं ना taste कर सकते हैं यानि कि किसी भी चीज़ को दिया गया एक नाम जिसे छू या देख नहीं सकते abstract noun कहलाते हैं abstract noun को केवल feel कर सकते हैं abstract noun को केवल feel कर सकते हैं क्योंकि उसे हम छू नहीं सकते हैं touch नहीं कर सकते और उसको हम सिफ महसूस कर सकते हैं और देख भी नहीं सकते example है हमारे जैसे सबसे पहला है आपका honesty honesty यानिके इमानदारी इमानदारी को you can only feel आप उसे touch नहीं कर सकते love, love को भी feel किया जा सकता है thief, जो thief होता है चोरी होती है चोरी को भी thief feel किया जाता है यूदिक चोरी एक action word है जो action word है वो भी हमारा क्या होगा abstract noun में जाएगा ठीक है, जो आपका hate हो गया, hate आपकी घ्रणा हो गई ये भी आपकी feeling है time भी आपकी feeling है कि yes time है, क्योंकि उसे हम देख नहीं सकते ठीक है, feeling जितनी भावनाएं हमारी होती है, जो subject हमारे जो भी subject हमारे आएंगे because subject जो है एक तरह का एक तरह का concept है उसे हम देख नहीं सकते, only we can just feel of that, okay expectation जितनी भी हमारी उम्मीदे होती है, चाहिए वो अच्छी हो या बुरी हो वो भी सारी हमारी किसके अंदर जाएंगी abstract noun के अंदर जाती है ठीक है students, इसके अलावा हमारे sentences यहां से बन जाते हैं abstract noun से regarding जैसे पहला है he answered all her question with patience यानि कि उसने उसके प्रशनों के सभी प्रशनों के उतर दिये किसके साथ patience के साथ, जो patience है यहां पर क्या बन जाता है हमारा abstract noun बन जाता है, इस तरह से sentence आजाता है कि आपको इसमें से abstract noun जो है चाट के लिखना है, तो honesty is the best policy, ठीके तो honesty क्या होगे इसमें, हमारा abstract noun हो गया, love is blind, love क्या हो गया हमारा abstract noun हो गया, तो इस तरह से sentences आजाते हैं, जिन में से आपको आपके abstract noun निकालने होते हैं, students मैं फिर से दोराना चाहूंगी कि मैंने भी बताया था आपको वीडियो भी देख लिए क्योंकि उसके उसके अंदर collective noun और abstract noun से related बहुत सारे examples दिये हुए हैं, जो competition exam में बहुत बार पूछे गए हैं, ठीके students चलिए मिलते हैं next वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद, जै हिंद जै भारत